नहीं कर रही। अब खींचेंगे, ये देखिएगा, ये जैसे ही खिंचाव करेंगे सारा धागा उधर।
आज की वीडियो में आपसे वेलवेट, जर्सी वेलवेट की CUTTING, Stitching, किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, पाइपिंग करते हैं वो ज़्यादा बल आते हैं, लेंथ कम ज़्यादा क्यों हो जाती है, मार्किंग करते हैं वो सही से नहीं होती, जो भी आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है इस वीडियो में आपकी तमाम प्रॉब्लम्स का मैं लाई हूँ हल। किन किन चीज़ों का यूज़ करके आप अपनी Stitching में बहुत ज़्यादा नीटनेस ला सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको फैब्रिक दिखा रही हूँ, इस तरह का टाइगर प्रिंट में है और काफ़ी स्ट्रेचेबल फैब्रिक है। इसे कहते होते हैं जर्सी वेलवेट। जो माइक्रो वेलवेट होते हैं वो इतनी स्ट्रेचेबल नहीं होती, बहुत बेस्ट होती है, आराम से रखो वो कट हो जाती है। जो सबसे प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है वो इस तरह के फैब्रिक भी करनी पड़ती है। किन चीज़ों का ध्यान रखना, वो सबसे पहले अपने फैब्रिक को देखना है कि वो अपनी शर्ट के अकॉर्डिंग पूरा होगा या नहीं होगा। जब श्योर हो गया, हाँ ठीक है पूरा होगा, फिर स्टार्ट करेंगे। अक्सर जो मिस्टेक करते हैं ना, इस तरह से फोर फोल्ड करके CUTTING कर देते हैं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं करना। दरमियाने वाला कपड़ा छोटा हो जाता है, बाहर वाला बड़ा हो जाता है, तो बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे कन्नी को हम कट कर लेंगे, खींचेंगे नहीं, कट कर लेंगे। जितने भी फ्लेक्सिबल क्लॉथ होते हैं इनकी कन्नी को जो जो किनारी दी होती है ना, इसको हमने कट कर लेना, वो इक्वल नहीं होती। आपने जब भी विड्थ में फैब्रिक CUTTING करना उससे पहले आयरन कर लेना है ताकि तमाम रिंकल्स हट जाएं। उसके बाद हमने 22.5 लेनी है। मार्क करने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ होती है मार्किंग पेन्स या चाक्स। अक्सर जो यहाँ पे हमसे मिस्टेक होती है, हम इस तरह का चाक यूज़ कर लेते हैं। देखें मार्क कर रही हूँ, कपड़े में स्ट्रेच आ रहे हैं तो हमारी मार्किंग इधर उधर हो जाती है, तो ये यूज़ बिल्कुल नहीं करना। सबसे बेस्ट होगा जो बोर्ड चाक आता है ना, 2-3 रुपये का एक चाक आ जाएगा वो, या फिर वाटर इरेजेबल या हीट इरेजेबल पेन बेस्ट रहते हैं इस तरह के फैब्रिक को मार्क करने के लिए। अब हम करते हैं विड्थ। अब यहाँ पे 22.5 चाहिए था, एक्स्ट्रा हम 1 इंच रखते हैं, तो आपने मज़ीद 2 इंच एक्स्ट्रा रख देना है। क्यों, आगे चल के आपको बताती हूँ। इसको हमने मार्क करने के बाद कट कर लेना है, क्योंकि इस तरह के फैब्रिक में अक्सर उरेब आ जाती है, करनी वाली साइड इक्वल नहीं होती। अब यहाँ पे एक और मिस्टेक भी बताती चलूँ, अक्सर इस तरह से रख के CUTTING करते हैं, नहीं, यहाँ से कपड़ा स्लिप होता रहता है। हमेशा राइट साइड को राइट साइड की तरफ ही करना है। जो लिंट है ना वो आपस में जब चिपक जाएंगे, कपड़ा एक जगह पे रुक जाएगा। जब आप CUTTING Stitching कर रहे होंगे वो इधर उधर नहीं जाएगा, तो आपके लिए आसानी होगी। फ्रंट हिस्सा एक कट कर लिया, उसको इस तरह से हमने फोल्ड करके साइड पर रख देना। देखिए ये फ़र्क हो रहा है ना आपको, इसलिए मैं कह रही थी कि आपने थोड़ा सा ज़्यादा ले लेना है, उरेब निकल जाएगी। हो गया क्लियर। अब आते हैं नेक्स्ट, फ्रंट का हो गया, बैक को ऐसे कट करके पकड़ के हमने थोड़ा सा उछालना है, खींचना तो बिल्कुल भी नहीं है ना इस फैब्रिक को आपने। ये देखें, यानी कि मुझे अगर 22.5 चाहिए था तो मैंने 13 इंच, यानी कि 11.5 चाहिए था तो मैंने 13 इंच का कट कर लिया। देखिए फैब्रिक नीचे 13 था, ऊपर से 14 आ रहा है, इसी वजह से कहती जो कन्नी होती है ना, इसको देख के अगर आप निशान लगा रहे हैं तो वो आगे पीछे होते सारा कपड़ा ख़राब करेगी।
हमने मार्क करके स्ट्रेट कर लिया। उसके बाद जो फ्रंट वाला पीस रखा था वो हमने बिछा दिया। बिछाने के बाद हमने बिल्कुल श्योर करना है कि ऊपर हो और आयरन कर देना है ताकि एक क्रीज लाइन आ जाए, बाकी हमारी सारी मेजरमेंट उसी के अकॉर्डिंग जाएंगी। अब मैं यहाँ पे देखना है फैब्रिक की जहाँ से कम है वो हम शोल्डर पे ले आएंगे, रेब आ रही थी जो ज़्यादा थी वो हमने दामन को कर देना है। एक स्ट्रेट लाइन हमने पहले लगा देनी है और तीन इंच आपने एक्स्ट्रा रखना है। क्यों, आगे जब Stitching करूँगी ना वो भी बता दूँगी। अब यहाँ पे थर्टी सेवन इंच मुझे चाहिए थी एक्स्ट्रा, मैंने एक इंच एक्स्ट्रा ले ली क्योंकि ऊपर CUTTING में भी आएगा, साथ में कम ज़्यादा भी हो जाता है तो इसलिए। अब यहाँ पे फैब्रिक दिखा रही थी जो कम था वो ऊपर आ जाएगा। इससे आप मार्क करेंगे तो इजीली मार्किंग हो जाएगी। सबसे बेस्ट वे स्ट्रेचेबल, ये जर्सी वेलवेट हो गई या फिर कोई भी इस तरह के जो स्लिपरी फैब्रिक होते हैं, एक पैटर्न के ऊपर आप न्यूज़पेपर के ऊपर मार्किंग कर लें, पिन से पिन अप कर दें फैब्रिक के ऊपर और आराम से CUTTING कर लें, आपको ज़रा बराबर भी प्रॉब्लम नहीं होगी, है ना आसान सी टिक। वीडियो अच्छी लग रही हो ना यहाँ पे तो लाइक करना मत भूलिएगा, बहुत मज़े की है। जो बिगनर जिनको कभी भी डरते हैं कि हमने शिफॉन का हो गया या इस तरह का फैब्रिक CUTTING नहीं कर सकते, अब आप आराम से कर सकते हैं। कपड़े को सीधा रखा, पैटर्न रखा और कट कर दिया, दैट्स इट, हो गया ना आसान, एक मसला तो हो गया हल। अब इसके बाद आपने जहाँ पे आपका वेस्ट हिप है वहाँ पे अपने कट्स लाजमी लगाने हैं ताकि जब आप Stitching कर रहे हो तो कट को कट से मिलना चाहिए, कमीज़ आपकी स्ट्रेट हो। यहाँ पे मैं हैवी साइज़ का कर रही हूँ तो परेशान ना होइएगा, बैक अक्सर खिंचाव पड़ता है ना, क्योंकि इस फैब्रिक को आप ज़्यादा टाइट भी ना रखिएगा क्योंकि ज़्यादा स्ट्रेच पड़ जाए तो कपड़े में कट, कट भी पड़ जाते हैं Stitching से। फ्रंट की भी CUTTING हो गई हमारी, ये हो गया डन। पैटर्न को फोल्ड करके रख दें, किसी भी फैब्रिक को कट करने ऊपर रखें और कर सकते हैं। अब आपको दिखा रही हूँ कि ये फैब्रिक ऐसा है, लेफ़्ट राइट दोनों साइड से स्ट्रेचेबल है। यहाँ पे मेरे पास ज़ीरो की दानेदार सी फ्यूजिंग पेपर है और ये सेम ब्लैक कलर में भी है, दो कलर में अवेलेबल होती है। अब इसका बेनिफिट आपको बताऊँगी। दो इंच की स्ट्रैप हमने CUTTING कर लेनी है। अब यहाँ पे चाक्स के ऊपर जिनके पास ये दानेदार की नहीं है, आप इस पर स्टार्च स्प्रे भी कर सकती हैं, घर में भी बना सकती हैं। अगर आप स्टार्च स्प्रे अफोर्ड नहीं कर सकती तो आप जो कि है ग्लू जो होती है ना, जो वुडन वाले यूज़ करते हैं, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ ये वाली जो अक्सर लकड़ियों वाली जो काम फर्नीचर वाले बहुत सस्ती है, जर्मन ग्लू भी कहते हैं, वो भी यूज़ कर सकते हैं। मैं मैं तो कहूँगी ये स्टार्च स्प्रे और ज़ीरो की फ्यूजिंग पेपर ज़्यादा बेस्ट है। या फिर ये जो हम क्राफ्ट करते हैं ये वाली जो घरों में अक्सर पड़ी होती है वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसका मेथड बता देती हूँ। जहाँ पे Stitching आनी है वहाँ पे आपने इसको लगा के छोड़ देना है। जब ड्राई हो जाएगी हम सिलाई देंगे, कपड़ा हमारा कम नहीं होगा, बिल्कुल नीट हमारी स्टिचेस आएंगी। लेकिन मैं जो आपको पर्सनली प्रेफर करूँगी स्टार्च स्प्रे और ज़ीरो की दानेदार सी चेपी। अब यहाँ पे हमने करनी है पाइपिंग। जहाँ जहाँ पे आपने पाइपिंग करनी है या आपने सिलाई देनी है उस जगह पे इस तरह की स्ट्रैप CTING करके आप लगा दें। फ्रंट पे मैं नहीं लगा रही, जस्ट आपको बताने के लिए। देखिए कपड़े को खींचना खूंचना कोई नहीं है, आराम से रखना है, दोनों साइड से हमने आयरन कर देना है और ये आराम से पेस्ट हो जाएगा। पाइपिंग को लगाते हुए हमें मसला नहीं होगा क्योंकि थोड़ा सा स्टिफ फैब्रिक चाहिए होगा, थोड़ा सा हार्डनेस आ जाएगी तो Stitching में बल नहीं आएंगे, चुनट्स नहीं आएंगे, कम ज़्यादा नहीं होगा। अब आते हैं नेक लाइन की तरफ। अक्सर कहते हैं नेक के ऊपर तो हम लेस लगा नहीं सकते, पर अब लगा सकते हैं। ज़ीरो की दांदासी चेपी या स्टार स्प्रे करके वो हार्ड हो जाएगा। कोई भी डिज़ाइनिंग करनी हो आप कर लें, क्योंकि मेरे पास फैब्रिक इस तरह पे था, कोई डिज़ाइनिंग पसंद नहीं आती तो मैंने गले को पेस्ट कर लेना है। आपने लोन का फैब्रिक लेना है, इस तरह के फैब्रिक पे करेंगे तो वो मोटा हो जाएगा। आप चलते हैं Stitching की तरफ।
आते हैं Stitching की तरफ। यहाँ पे मैं सिंगर का ही मॉडल यूज़ कर रही हूँ। टेंशन आपने नॉर्मल रखनी है, आपको ज़्यादा टाइट रखने की और लूज़ रखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ये देख लें कि मेरी टेंशन कितनी आ रही है। अ, सिंगर की 80 टू 80 की टेंशन भी इतनी ही आप रखेंगे। और ये ऑब्वियसली सी बात है, नीडल हमारी सेंटर में आएगी। स्टिच लेंथ यहाँ पे आपने ध्यान रखना है, 2.5 से कम आपने बिल्कुल भी नहीं रखना, क्योंकि ये स्ट्रेचेबल फैब्रिक होते हैं तो वो स्टिच वैसे ही आपकी छोटी हो जाती है। बल्कि मैं तो कहूँगी 3 और 2 के दरमियान से ज़्यादा कम रखेंगे तो कपड़ा आपका कट के फटने का ख़तरा होगा, तो आपने इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। यहाँ पे नीडल जो है वो मैंने यूज़ की हुई है 16 नंबर की नॉर्मल फुट से। पहले आपको एक Stitching करके दिखा देती हूँ ताकि जो आपके डाउट हैं वो क्लियर हो जाए।
स्टार्ट करें Stitching. थ्रेड मैंने पिंक कलर का यूज़ किया है ताकि आपको अंडरस्टैंड कर सकूँ। जब भी आपने वेलवेट का कोई भी कपड़ा स्टिच करना है, आगे की तरफ नहीं खींचना, वैसे मैं खींचूँ ना खींचें, पीछे से भी खींचें तो वो आपने नहीं खींचना। आपने जस्ट फैब्रिक ऐसे रख के यहाँ से हाथ और यहाँ पे हाथ रखना है ताकि वो इसमें चुनट्स ना आए। अब जो कहते हैं ना कि Stitching सही नहीं आती, वो देख लें, नॉट बैड, देख लें Stitching तो बड़ी अच्छी आई है, लेकिन एक प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है वो बता देती हूँ। ये देखें जी, Stitching नो डाउट अच्छी आई है, कहीं पे स्किपिंग नहीं कर रही। अब खींचेंगे, ये देखिएगा, ये जैसे ही खिंचाव करेंगे सारा धागा उधर जाता है। तो इसके लिए सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, तो हम क्या करें, तो इस तरह के फैब्रिक को स्टिच करने के लिए सबसे बेस्ट होता है हमारे पास प्रेशर फुट किट तो है ना, अपनी प्रेशर फुट किट में से ये नीट फुट जो होता है हम इसको यूज़ करेंगे। तमाम स्ट्रेचेबल फैब्रिक के लिए ये नीट फुट जो होता है वो बहुत ही बेस्ट रहता है। अगर जिनके पास नीट फुट नहीं है तो डोंट वरी, उनका प्रॉब्लम भी मैं इसी वीडियो में हल कर दूंगी। वैसे मैंने पहले भी वीडियोस बनाई हुई हैं, जिन्होंने नहीं देखे ना एक बार उनको देख लें ताकि आपका डाउट जो है वो आपका क्लियर हो जाए। इसके लिए क्या होता है कि आर्म हमारी नीडल बार के ऊपर आती है, आपने इसको एडजस्ट सही से करना। अगर आप इसको सही से एडजस्ट नहीं करेंगे तो क्या फ़ायदा आपके नीट फुट का। मैं आपको दिखाऊं तो इसकी जो कि आर्म है वो हमारे फुट के ऊपर आएगी। यू कैन सी दिस, ये देखें ये ऊपर आई हुई है। और अब मैं आपको स्टिच करके दिखाती हूँ। ठीक है, नीट फुट का सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि कपड़े में वो आपको बताती हूँ मैं। नहीं खींच रही, बिल्कुल स्ट्रेट रखा हुआ है, ऐसे ही स्टिच कर रही हूँ। You can see this stitching good, not not bad. अब इसको मैं खींचूंगी, अब ये देखिएगा फैब्रिक खींच रहा है लेकिन थ्रेड टूटा नहीं टूटा। नीट फैब्रिक का यही बेनिफिट होता है कि आपकी Stitching बहुत स्मूथ, बहुत नीट कपड़े के अंदर फिक्स होती है। अब आप ये इन दोनों स्टिचेस में फ़र्क देखें, ये कपड़े के अंदर फिक्स हैं, ये उभरी हुई हैं। उभरी होने की वजह से खींचे तो ये टूट रहा है। इसको मैं खींच रही हूँ उसी फोर्स के साथ, ये टूटी नहीं टूटी। अब मेरे बहुत से सब्सक्राइबर ऐसे होंगे कि आप ही हमारे पास नीट फुट नहीं है तो हम क्या करें। Don't worry, मैं हूँ ना, तो परेशान होने की ज़रूरत ही नहीं है। बल्कि मैं आपको एक बहुत ही यूज़फुल टिप देती जाती हूँ यहाँ पे, जो बहुत काम आएगी। जिनके पास इवन के सादा सिलाई मशीन है, बेसिक वाली, उनके लिए भी आपने फुट जैसे कि हम लगाते हैं नॉर्मल लगा लेना है इस तरह से। प्रेशर फुट बार ऊपर रखना है, ऊपर हो तब आपने ये ऐसा करना है, वरना नहीं। ये पिन्स हर किसी के पास होती ही होती है। आपने नॉर्मल जो फुट की जो ये वाला पार्ट होता है, you can see this, ये पार्ट यहाँ पे इसके अंदर आपने नीडल रखनी है, ये सॉरी नीडल कह रही हूँ, सुई रखनी है इस तरह से तिरछी। देख रहे हैं, आपको मैं करीब से जूम करके दिखा रही हूँ ताकि डाउट रहे ही ना। ये देखें, इस तरह से भी आप देख लें। नीडल को बस आपकी ये पिन टकरानी नहीं चाहिए, बल्कि इससे बहुत ज़बरदस्त आपकी Stitching होगी। अब ये देखिएगा आप रिज़ल्ट आपकी हो गई ना आसानी। एक दो स्टिचेस आराम से लिए। अब ये भी देख लेना ना मैं कैसे स्टिच करती हूँ। फैब्रिक को ऐसे पकड़ना है, पिन लगाने से इसकी Stitching सेम ऐसी ही आएगी जैसे हमारे नीट फुट की होती है। ये देखिए मैं खींच रही हूँ, कपड़ा खींच रहा है, थ्रेड नहीं टूट रहा है ना। इंटरेस्टिंग और यूज़फुल टिप। आप कोई मसला भी नहीं हो, जिनके पास कोई भी मशीन हो, नॉर्मल की, जॉकी की हो या सादी हो, पिन लगा के कोई भी स्ट्रेचेबल फैब्रिक आपने आप इजीली स्टिच कर सकते हैं। अब वो मेरी बहनें जो प्लच्छी का ड्रेस स्टिच कर रही हैं, ये लाइक अ प्लच्छी है लेकिन इतनी नहीं है, तो उनको मैं प्रेफर करूंगी कि आपने 14 नंबर की नीडल यूज़ करनी है, क्योंकि ये बहुत पतली होती है। मोटी नीडल यूज़ करेंगे तो कपड़े में होल हो जाते हैं, क्योंकि आपने यहाँ से देख लेना कपड़े में होल तो नहीं हो रहे, खींच के फट तो नहीं रहा, तो हमारा नहीं फट रहा। बहुत ज़बरदस्त 16 नंबर की नीडल एक यूनिवर्सल नीडल है, तकरीबन सब फैब्रिक पे आराम से वर्क कर जाती है। टाइम बहुत ले लिया पर डिटेल में मैंने आपको बता दिया। अब आते हैं Stitching की तरफ।
ओके जी, नेकलाइन के राउंड हमने एक रफ सिलाई लगा देनी है ताकि हमें हेमिंग करते हुए मसला ना हो। शर्ट के ऊपर फ्यूजिंग पेपर हमारी अटैच है पर नहीं है तो स्टार्च स्प्रे भी कर लें, बहुत बेस्ट रहती है स्टार्च स्प्रे। अब हमने सेंटर कर लिया, आयरन कर लिया, क्रीज कितनी अच्छी बनी हुई है ना, गले को रखना है सेंटर में और हमने करना है पिनअप लाजमी। एक इधर जो अब लगा रही हूँ ना, ये वाली तो आपने भूल के भी नहीं छोड़नी, लाजमी लगानी है। अगर आप नहीं लगाएंगी, वेलवेट है ये ऐसा है ना कि इसमें कपड़ा घूमता ही घूमता है तो आपका नेक लाइन इक्वल नहीं आएगा। देखिए पिनअप मैंने ऐसे कि ऐसे ही करना है, दरमियान वाला फ्यूजिंग पेपर रिमूव नहीं किया। अक्सर बिगनर्स को मसला होता है ना इस तरह के फैब्रिक को, तो वो अंदर वाला जो गले का हिस्सा होता है उसको रख के सिलाई लगाएं जो दरमियान में गैप आ रहा है। ठीक है जी, आपको मैंने दिखा भी दिया कि किस तरह से फुट को फॉलो करते हुए आपने सारी सिलाई लगा देनी है। इससे आपका गला जो कमाल का स्टिच होगा, आप दुआएं देंगे। ठीक है जी, तो हमने हटा देना है फ्यूजिंग पेपर को, हाफ इंच के गैप से कटिंग कर लेनी है, नोचेस लगा लेने हैं सारे इस तरह से। अब हमने गले को टर्न करके तमाम फैब्रिक को इसी साइड पे ला के इसके ऊपर एक स्टिचेस दे देनी है इस तरह से। I hope आपको समझ आ गई होगी। इससे क्या होगा, जो गले के नीचे वाला हिस्सा होता है वो आगे की तरफ दिखता नहीं है। स्टिच लेंथ फोर पे करके एक रफ सिलाई लगा देनी है, हेमिंग करने में आसानी होगी। एक्स्ट्रा जो फ्यूजिंग थी वो हमने हटा देनी है, हमें अब ज़रूरत ही नहीं है। अगर स्टार्च स्प्रे करेंगे तो उसकी ज़रूरत ही नहीं होगी। अब हमने कंधे को जो है उनको सिलाई लगा देनी है। यहाँ पे स्टिच लेंथ मैंने थ्री पे कर दिया था क्योंकि कपड़ा ऐसे स्ट्रेचेबल था कि वो स्टिच छोटी से छोटी होती जा रही थी। जब भी शुरू करेंगे, लास्ट करेंगे, एक स्मॉल फैब्रिक लाजमी रखना है। कट लगाने का बेनिफिट ये होगा कि हमारा गला कम ज़्यादा नहीं होगा। ये देखिए स्टार्टिंग में एंड पे ये थ्री लेयर्स में मैंने फैब्रिक रखा हुआ है। अब मार्किंग कर ली हमने जहाँ पे Stitching करनी है। कट को कट से मिलाना बहुत ज़रूरी है, वरना कमीज़ में गैप आ जाएगा। यहाँ पे ना मैं कोई फ्यूजिंग पेपर यूज़ कर रही हूँ सिलाई पे, ना ही मैंने कोई स्टार्च स्प्रे यूज़ की है, ताकि मैं आपको वो दिखा सकूँ जो आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। पिनअप कर लिया। इस तरह के फैब्रिक को जितना आप पिनअप कर लें, एक दो या तीन पॉइंट का फ़र्क आता ही आता है। अब जो मैं स्टिच कर रही हूँ, जो फैब्रिक ऊपर है ना फ्रंट वाला हिस्सा, जब आप दोनों साइड से स्टिच कर लेंगी ये आपका हाफ इंच छोटा हो चुका होगा, उसने होना ही होना है। अच्छा, ये अब हर फैब्रिक के साथ नहीं होता, जो इस तरह के कुछ स्ट्रेचेबल फैब्रिक होते हैं उनके साथ ये होता ही होता है, तो आप परेशान ना हो, it's normal है। यहाँ पे मैंने सिलाई लगा दी, कोशिश कर रही हूँ कि पूरा, लेकिन यहाँ तक आते आते थ्री पॉइंट हमारे कट्स ऊपर नीचे हो ही गए थे, तो आपने परेशान नहीं होना। दूसरी सिलाई भी चाक से शुरू करेंगे, आर्म होल की तरफ इसी को ही रखेंगे ताकि एक ही साइड का फैब्रिक हमारे को। मैं शोर कर रही थी कि इक्वल है कि नहीं है, हाँ था पड़ा। अब हम शर्ट को ऊपर उठाएंगे और अब आपको मैं बताऊंगी जो डिफरेंस आता है वो ये, अगर आप सिलाई की जगह पे स्टार्च स्प्रे या फिर फ्यूजिंग पेपर लगा लेंगे, जो ये फ़र्क आ रहा है वो नहीं आएगा। हो गया आपका क्लियर, यही प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है ना। अब हमने लेंथ देख लेनी है कितनी चाहिए, थर्टी सेवन इंच लेंथ चाहिए थी। अब ये आगे पीछे हो रहा है, अब मैं कहती कट करूँ तो हमारा आगे पीछे ना हो, ठीक है। तो बेहतरीन तरीका है निशान लगाने का, चाक को स्केल के ऊपर रब करना है दो से तीन दफ़ा, ट्रेस हो गया। अब उस स्केल को फैब्रिक के ऊपर रख के एक दो बार दबाएंगे तो वो सारा निशान फैब्रिक के ऊपर आ जाएगा। अब हमारी ज़रा बराबर भी गुंजाइश नहीं रहेगी हमारा कपड़ा आगे पीछे या वेव्स होने में। कट कर दिया, वो मैंने इसलिए मैंने आपको कहा था थ्री इंच एक्स्ट्रा रखें। देखिए ना, हाफ इंच हमारा कटिंग Stitching में आ गया, फोल्डिंग में भी तो आना था ना, वो तकरीबन एक बास का ज़्यादा भी गैप आ सकता है, तो इस चीज़ का अपने ध्यान रख लेना। अब हमने क्या करना है, पाइपिंग करनी है। पाइपिंग के लिए हमने फोल्ड करना है फैब्रिक को, फ्यूजिंग पेपर लगा हुआ है, आराम से क्रीज लाइन बन जाएगी, उठाना नहीं है। ये देखिए ऐसे करके फोल्ड कर लिया। आराम से फोल्ड करने के बाद अभी हल्की सी आयरन की है, शोर करना है, इक्वल है। अब हमने दोबारा आयरन करके एक अच्छी सी क्रीज लाइन बना देनी है। मेक श्योर आयरन की हाइट कम रखनी है, ज़्यादा नहीं, कपड़ा न लग जाए। इसके ऊपर पहले आयरन कर देनी है ताकि जो सुकड़ना है सुकड़ जाए। पाइपिंग के लिए एडजस्टेबल जिपर फुट यूज़ करी हूँ, बहुत बेस्ट है, इतना बेस्ट है ना कि मोटी से मोटी पतली से पतली पाइपिंग इजीली करने की। जब भी आपने पाइपिंग करनी हो वेलवेट के ड्रेस पे, जैसे ही वेलवेट पे आपकी सुई आएगी स्टक होने का मसला होगा तो आपने मशीन की स्पीड को कम कर देना है, फास्ट में लेके आएंगी तो स्टकिंग प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। अब हम आराम से क्रीज पे रखते हुए बिना किसी प्रॉब्लम के, बिना किसी मुश्किल के आराम से सिलाई लगा देंगे। हो गया ना आराम से Stitching. यही कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ टूल्स होते हैं, इनको यूज़ कर लें तो हमारी सिलाई में इतनी नीटनेस आ जाती है कि दिल ही हमारा खुश हो जाता है। इस तरह से फोल्ड कर दिया कॉर्नर्स को। कॉर्नर्स को कट करने के बाद रिवर्स देखें आपके सामने कर रही हूँ और कट कर लेना है। अब हम दूसरी साइड पे आ जाएंगे। इस तरह से जैसे कॉर्नर्स बनाया था, यहाँ से सेम पाइपिंग का कॉर्नर्स बना के क्रीज लाइन बनी हुई है, उसके ऊपर हम Stitching करते आएंगे। ये तो सबको आता ही होगा, मैंने कहा फिर भी एक दफ़ा बता दूं। अक्सर कहते हैं कि हम यहाँ पे सिलाई लगाएं तो कॉर्नर्स लटके होते हैं या फिर हमारे कॉर्नर्स ऊपर उठे हुए होते हैं जहाँ पे सिलाई लग जाए। फ्यूजिंग पेपर लगा देंगे। स्टार्च स्प्रे बेसिकली क्या होता है, कलफ जो हम कपड़ों को देते हैं ना, अरारोट, उसको पानी में डाल के पका लेना है, स्प्रे बोतल में डालना है और स्प्रे कर देना है। अब हमने ये देखें कितनी अच्छी और नीट लग गई है, कोई बल नहीं आ रही मशीन में, कोई मसला भी नहीं हो रहा। पहले एक ऐसे आयरन कर लेना है ताकि जो क्रीज लाइन क्रीज लाइन थी वो पहले चली जाए, और अब सीधा करते हुए हमने आयरन कर देना है। मेक श्योर आयरन की स्पीड ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, वरना कपड़ा ये सुकड़ के ना ज़्यादा गर्म हो तो इकट्ठा भी हो जाता है। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना ना, सारी मेहनत आपकी बेकार हो जाएगी। मैंने कहा साथ साथ आपको बताते जाऊँ जिस चीज़ का ध्यान भी रखना है। अब हेमिंग करनी है तो टेंशन होगी, कम ज़्यादा ना हो जाए, नहीं होगा। Double sided tape, reversible tape भी कहते हैं, ये रखना है बिल्कुल आगे करके जहाँ पे हमारी।
एंडिंग हो रही है पाइपिंग की और आयरन कर देनी है। इससे तो सवाल ही नहीं पैदा होगा कि थोड़ा सा भी बल हमारी पाइपिंग में आ जाए। है ना यूज़फुल वीडियो, यहाँ तक आए हैं, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, न्यू है सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा इस तरह की मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। अब हमने दामन को फोल्ड करने से पहले हमने हेमिंग कर लेनी है। अब आप हेमिंग देख लें कितनी नीट कर रही हूँ, नीचे से भी देख लें कोई बल नहीं आ रहा। और यहाँ पे थ्रेड अपने दो यूज़ करने हैं, दो थ्रेड के साथ पाइपिंग करनी है, सिंगल के साथ नहीं करनी, वरना वो जल्दी आपका जो है वो खींच के फट धागा टूट जाएगा तो कोई फ़ायदा नहीं। अब देख लें कितनी नीट और कितनी ज़बरदस्त हमारी पाइपिंग हो गई है, आयरन हो गई हमारी। अब आती है दामन की बारी, इससे स्ट्रेट करना है। देखें हल्के हाथ से, खींचना नहीं है, हल्के हाथ से प्यार प्यार से स्ट्रेट किया। अब हमने लेंथ को देख लिया कितनी चाहिए। अब हमने आयरन से हल्की हल्की पहले रख के ना आपने प्रेस कर लेना है। प्रेस करने के बाद दोनों कॉर्नर से यानी कि एजिस से हमने पिन अप कर देना है। पिन अप करने के बाद ताकि इधर उधर ना हो, डबल साइडेड जो टेप थी वो रख के इस तरह से देखा है जहाँ पे एज आ रहा है ना, बिल्कुल एंड हो रहा है, वहाँ पे रखा है और आपने आयरन कर देना। देखिए मैंने पिनें लगाई हुई हैं ताकि हमारा कपड़ा इधर उधर होने की गुंजाइश ना हो, इक्वल आए कॉर्नर्स। अब उठा के नहीं करें, पहले इसको मैं ऐसे करके आयरन कर दूँगी। ये देखें आयरन करने के बाद क्रीज आ जाएगी, फिर इसको मैंने उल्टा कर दिया। उल्टा करने के बाद दोबारा फिर आयरन कर रही हूँ ताकि वो इधर उधर एक पॉइंट भी ना हो, यही तो नीटनेस होती है। अब हमने डबल साइडेड टेप इसको कर ली पेस्ट, उठा के शर्ट को देख लेना है कॉर्नर्स इक्वल हैं या नहीं, इक्वल हैं। अब हमने इसकी भी हेमिंग कर लेनी है कुछ इस तरह से। ये देखें आराम से हेमिंग हो जाएगी। अब आपका थ्रेड दिखना नहीं चाहिए दोनों फैब्रिक के दरमियान से लेते हुए यहाँ पे नोट दे देनी है। यहाँ पे आपने फाइव फाइव इंच के बाद दो से तीन नोट देते जानी है ताकि कोई खिंचाव आए या कोई मसला हो। अगर धागा टूटता है तो पूरे दामन का आपका धागा ना उधड़ जाए। फाइव फाइव इंच के बाद दो तीन नोट देते जाएंगे ना। अगर वैसे भी दो थ्रेड यूज़ करें हैं, खिंचाव आ रहा है, थोड़ा सा फैब्रिक को खींचेंगे वो कपड़ा अच्छे से फिक्स हो जाएगा। सिंगल थ्रेड नहीं लेना, डबल थ्रेड लेना है, बहुत नीट हो जाएगा। ये मेरी वीडियो बहुत ही प्यार से सब्सक्राइबर फिज़ा की फरमाइश पे थी, उनको काफ़ी वेट करना पड़ा इस वीडियो के लिए। I am sorry, मैं चाहती थी डिटेल में जितने भी क्वेश्चंस होते हैं वो आप ही क्लियर कर सकूँ, फैब्रिक इस तरह का लूँ ताकि जो डाउट आ रहे होते हैं वो क्लियर हो जाए। I hope जो आपके डाउट थे वो क्लियर हो जाएंगे और बाकी सब्सक्राइबर के भी क्लियर हो गए होंगे। इसको ज़्यादा से शेयर करें ताकि जो बिगनर्स हैं, जो डरते हैं वेलवेट के ड्रेस को स्टिच करने के लिए इतनी ज़्यादा पे करने के, क्योंकि टेलर्स भी इनके ज़्यादा पे लेते हैं ना Stitching के, तो करनी पड़ती है। अब आप कुछ चीज़ों को यूज़ करके घर में नीट Stitching के साथ वेलवेट जर्सी के स्टिच ड्रेसेस स्टिच कर सकते हैं। शोर हो गया, फिर से मैंने आयरन किया। अब ये देखिएगा मैंने आयरन का इस्तेमाल कितना किया है। छोटी छोटी चीज़ों के बाद अगर किया जाए तो ज़बरदस्त, कोई बल कुछ भी नहीं है। उठा के दिखा रही हूँ, कॉर्नर्स देख लें, चाक दामन के अक्सर।
अगर हम यहाँ पे दामन पहले फोल्ड कर लेते, पाइपिंग बाद में करते तो पता है क्या होता, तो हमारा वो खिंचाव हुआ था। तो आपने पहले हमेशा पाइपिंग करनी है चाकों पे, फिर आपने दामन फोल्ड करना है। इससे क्या होगा, जो खिंचा हुआ या लटका होता है ना वो आपका नहीं रहेगा। अब बैक साइड पे आते हैं, बैक साइड को CTING करेंगे। अच्छा, इस तरह के फैब्रिक के साथ होता ही है, हमारा फैब्रिक कभी भी सेम CTING नहीं होता, दोबारा फिर से उसको सेट करना पड़ता है। यहाँ पे लोन का फैब्रिक यूज़ कर रही हूँ, सिंगल ले रही हूँ, डबल अक्सर डबल करते हैं वो मोटा हो जाता है, डबल नहीं लेना। हाफ इंच के गैप से मैं Stitching करती हूँ। ये सबको आती होगी, लेकिन मैंने कहा मैं बता दूँ, आपने कब बिल्कुल भी बैक साइड के कपड़े को नहीं खींचना, आराम से रखना है। देखिए मैं कोई खींच रही हूँ, बिल्कुल नहीं खींच रही, आराम से फैब्रिक को रखते हुए आपने स्टिचेस दे देनी है इस तरह से। यहाँ पे पता ना चल रहा हो कहाँ पे देना है, कोई पिन वगैरह से फील कर लीजिएगा और स्टिचेस दे देनी है। कट लगा देने, कट लगाने के बाद थ्री पॉइंट्स फोर पॉइंट ऐसे फोल्ड करके जो ब्लैक फैब्रिक लगाया था उसके एच के ऊपर बिल्कुल सिलाई देनी है। इस पे सिलाई लगाने का बेनिफिट जो होता है, अक्सर हमने ड्रेसेस पहने होते हैं ना, गले का नीचे वाला कपड़ा आगे की तरफ दिख रहा होता है, बैक साइड का वो दिखता नहीं है, फिक्स होता है उसी जगह पे, तो बहुत नीट स्टिचेस आती हैं। अब इसको इस तरह से ओवरलैप करके हम इसको कवर अप कर देंगे। एक तो जो हमारे गला साइड से निकला होता है ना कॉर्नर्स, वो नहीं निकलेंगे, सिक्योर हो जाएंगे और नीटनेस कमाल की आएगी। अब हम इस पे भी कर लेंगे हेमिंग। हेमिंग करने के बाद अब हम शुरू करते हैं नेक्स्ट स्लीव्स। मैंने इस तरह से CTING कर ली है, जो साइज़ आपको चाहिए था। अच्छा, स्लीव्स आपने हाफ इंच अपने आर्म होल की से कम ही ले रही हैं, क्योंकि ये इतना फ्लेक्सिबल कपड़ा होता है तो ज़्यादा लेंगी तो बार बार सिलाइयाँ लगानी पड़ेंगी। पाइपिंग कर ली है, कच्चा कर लेना है, क्योंकि इस तरह के फैब्रिक पे या नॉर्मल पे भी जब भी आप पाइपिंग करें वो आगे पीछे हो ही जाती है। तो आपने इस तरह से कच्चा कर लेंगे तो आगे पीछे नहीं होगी। फैब्रिक को देख लें किस तरह से मैंने रखा हुआ, आराम से सिलाई आती जा रही है। अब आप मुझे बताएं, जर्सी वेलवेट के फैब्रिक को स्टिच करना कोई है मुश्किल? नहीं है ना। हाँ, थोड़ा टाइम टेकिंग है बट बहुत नीट और स्मूथ होगी। यहाँ पे आपने रिवर्स करने की गलती नहीं करनी, स्टिचेस को फ्रंट से बैक की तरफ लेके आना है। यहाँ पे आपकी क्योंकि फैब्रिक नहीं हो, होगा, वो थोड़ा सा पतला ज़्यादा हो रहा होता है तो मसला होता है। अब हमने इस पे आर्म होल को बाजू के साथ ज्वाइन कर देना है। यहाँ पे डबल फैब्रिक आ रहा है, कोन की तरह उसको फोल्ड करें, जैसे कोन नहीं बनाते फोल्ड क्यों होते, ऐसे फोल्ड कर देना है, ज़्यादा फैब्रिक नहीं होगा, साइड पे हो जाएगा। बाजू को राइट साइड पे कर देंगे, इसको लेफ्ट साइड पे, वो एक दूसरे से फिक्स नहीं होंगे, स्मूथली हमारी मशीन चलती आएगी, मसला नहीं होगा। और ये हमारी शर्ट हो गई है रेडी। करीब से दिखा रही हूँ, नेक लाइन देख लें कितना नीट, कितना स्मूथ, कोई एक सिंगल बल आ रहा है, कितनी कोई नीट है, देख के भी दिल खुश हो रहा है। आप खुद भी इस तरह को देख के आप कर सकते हैं। नीचे वाला कपड़ा बाहर नहीं आ रहा और इसका भी बैक वाला हिस्सा पीछे की तरफ नहीं दिख रहा। यही छोटी छोटी tips and tricks होती हैं जो हमारी Stitching में नीटनेस लेके आती हैं। स्लीव्स जो है, स्लीव्स को दिखा रही हूँ, इधर से आपने रख के इसमें कोई बल नहीं आ रहा और इस तरह से आपने फोल्ड कर देना है ताकि कॉर्नर्स जो हैं वो निकले हुए बहुत बुरे लगते हैं।
वो नहीं निकलेंगे। हो गया। अब आते हैं दामन की तरफ। दामन को भी मैं आपको करीब से दिखा दूँ। अक्सर को होता है ना कि हमें डिटेल में नहीं दिखाया, मैंने कहा आपको डिटेल में दिखा दूँ। ये देखिए, ज़ीरो की फुजिंग पेपर लगाने का बेनिफिट देख लें। अगर आप ग्लू वगैरह यूज़ करते हैं तो आप Stitching करने के बाद वॉश कर लेंगे तो वो ग्लू आपकी हट जाएगी। वेयर की हुई ये शर्ट दिखेगी इस तरह से, बिल्कुल स्मूथ दामन है, चाकू से भी देख लें कोई बल नहीं है, इक्वल और नीट आ रहा है। अच्छा लग रहा है ना वीडियो? यहाँ पे अच्छी लगी हो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और ज़्यादा ज़्यादा शेयर कीजिएगा। यहाँ पे करीब से दिखा रही हूँ, Stitching में कोई चुनर्स बल वगैरह नहीं आ रहे। यही होती है एक अच्छी Stitching की पहचान। तो मिलने की नेक्स्ट इस तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।